हेलो बच्चों, मैथ फेस्टिवल के एक और नए video lecture में आप सभी का स्वागत है, जिसमें हम लोग जानेंगे vbodmas के बारे में, जो कि मैथ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसके बारे में बेसिक नॉलेज बहुत ज़रूरी है जानना और होना। तो चलिए जान लेते हैं vbodmas। बी से क्या होता है? बी फोर होता है विनकुलम, जिसको हम बोलते हैं बार ब्रैकेट। बार ब्रैकेट का सिंबल होता है ये इस तरीके से। लेट्स कुछ एग्जांपल समझते हैं कि इसको कैसे डिनोट किया जाता है। जैसे कहीं भी देखे होंगे आप लिखे हुए, उसको लिखते हैं, जैसे यहाँ पे लिख दिए two plus three divide by three bracket three minus two, और यहाँ पे ये जो दे दिए ये हो गया ब्रैकेट। इसका मतलब ये होता है कि किसी भी नंबर पे इस तरीके से अगर दिया रहा है तो इसको हम बोलते हैं बार ब्रैकेट। ओके, कुछ अलग एग्जाम्पल समझते हैं। Two plus five three minus two, ये हो गया बार ब्रैकेट। तो इस तरीके से लिखा रहे, इसका मतलब होता है ये है बार ब्रैकेट। नेक्स्ट समझते हैं बी। बी फोर होता है ब्रैकेट, जिसमें आपको तीन तरह का बच्चों ब्रैकेट होता है, जो कि आपने पढ़ा भी होगा। इसको बोलते हैं small bracket. B four bracket यहाँ शॉर्टकट में लिखे हैं तो एक होता है स्मॉल ब्रैकेट, जिसको हम सिंबल होता है इस तरीके से, इसको हम हिंदी में बोलते हैं छोटा कोष्टक। कोष्टक मतलब ब्रैकेट को हिंदी में कोष्टक बोलते हैं, तो यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट को हम बोलेंगे छोटा कोष्टक। उसके बाद नेक्स्ट होता है कर्ली ब्रैकेट, जिसको इस सिंबल से ये है, इसको हम बोलते हैं मध्य ब्रैकेट सॉरी कोष्टक। और लास्ट होता है स्क्वायर कोष्टक, जिसको हम बोलते हैं बड़ा कोष्टक। तो ये तीन तरह का मेनली ब्रैकेट होता है, जिसको हम किसी प्रकार से जैसे लिखते हैं, कभी भी देखे होंगे लिखा हुआ, जैसे लिखते हैं ट्वेंटी माइनस, ये हो गया स्क्वायर ब्रैकेट, टेन माइनस, ये हो गया small bracket, seven minus five minus three, ये हो गया बार, ठीक है। उसके बाद ये हो गया मेरा कौन सा ब्रैकेट, ये हो गया कर्ली ब्रैकेट। सो हियर हम ये कर्ली ब्रैकेट, उसके बाद ये लास्ट में स्क्वायर ब्रैकेट। तो ये कभी भी जब इस तरीके से लिखा रहा है तो ये हम जान जाएंगे कि कौन सा कैसे यूटिलाइज करना है, उसको नेक्स्ट video lecture में बताएंगे। बस इस बारे में introduction of board vbodmas है, जिसमें आपको बताएंगे कि किसका क्या मीनिंग है और किस तरीके से लिखा होता है। नेक्स्ट होता है ऑफ। ऑफ मीन्स इसको होता है ओ फॉर ऑफ, इसको आप इस तरीके से भी कह सकते हैं, यूज ऑफ, अ, मतलब ऑर्डर भी बोल सकते हैं, जैसे टू दी पावर फोर इस तरीके से लिखा रहा है, टू दी पावर, जैसे एग्जांपल में two power four and root under seven two three four five, इसके लिए भी। और नेक्स्ट है यहाँ पे use in the form of multiplication. ये क्या होता है बच्चों कि इसको हम इस तरीके से भी लिखते हैं, जैसे यहाँ पे आप देखे होंगे कभी-कभी कि लिखा होता है यहाँ पे चालीस का, जैसे यहाँ पे लिखा हो, इंग्लिश में लिखते नहीं, हिंदी में यहाँ समझाते हैं, चालीस का ट्वेंटी परसेंट, या लिखा होगा फोर्टी ऑफ ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, इस तरीके से भी लिखा। तो इसको यहाँ पे एज ए मल्टीप्लिकेशन भी यूज़ करते हैं। और नेक्स्ट हो गया यहाँ पे इसको अगर कैसे यूज़ करेंगे, अगर इस तरीके से लिखा रहेगा तो यहाँ पे हम करेंगे forty into twenty by hundred. अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, इस जीरो से ये जीरो हो गया, कट जाएगा। तो यहाँ मेरा आंसर हो गया फोर टू जा एट। तो इस तरीके से भी यूटिलाइज करते हैं। नेक्स्ट हो गया डिवीजन, जिसको हम शॉर्टकट में बोलते हैं डिवाइड भी, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं भाग करना, और उसका सिंबल होता है ये। तो इस तरीके से अगर लिखा रहे कोई भी थ्री डिवाइड बाई थ्री, इसको डिवीजन भी बोल सकते हैं, टू डिवाइड बाई टू, इस तरीके से लिखा रहे, इसका मतलब होगा यहाँ पे क्या कहता है बच्चों, भाग करना, ठीक है। नेक्स्ट है एम फॉर मल्टीप्लिकेशन, जिसको शॉर्टकट में मल्टीप्लाई भी बोलते हैं, और इसको हम बोलते हैं गुना करना, जिसका सिंबल होता है इस तरीके से। बिल्कुल आप ऑर्डर में जैसे मल्टीप्लिकेशन का दिखा है सेम वही चीज़ है, लेकिन वहाँ पे उसका भी मीनिंग यही है, लेकिन उसके वे में जब उस फॉर्म में दिया रहे तब उसका मतलब हो गया कि डिवीजन से पहले होगा, ना कि आप इस तरीके से दिया रहे। तो इसको हम मल्टीप्लिकेशन में इसे लिखा होता है three multiply by two divide by two. तो ये जो सिंबल हो गया इसे मल्टीप्लिकेशन का सिंबल हो गया। नेक्स्ट हो गया Addition, इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐड भी बोलते हैं। तो यहाँ पे इस three plus two plus two three ऐसे लिखा रहे, टू प्लस टू, तो ये इसका मतलब हो गया ऐड करना, इसका सिंबल होता है प्लस। नेक्स्ट हो गया और लास्ट इसको बोलेंगे वो सब्ट्रैक्शन, जिसको हिंदी में बोलते हैं घटाव करना, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं सब्ट्रैक्ट, जिसका सिंबल होता है इस तरीके से three minus two plus two. तो ये हो गया बच्चों vbodmas का पूरा इंट्रोडक्शन, जिसमें आपको जाना है कि किसका क्या मीनिंग होता है, वेनकुलम का क्या होता है, ब्रैकेट का क्या होता है, ब्रैकेट कौन कौन सा होता है, उसके बाद किसका क्या मीनिंग होगा। नेक्स्ट video lecture में हम लोग जानेंगे कि कैसे इसको यूटिलाइज करेंगे और क्या इंपॉर्टेंस है इसको, किस तरीके से आप कहाँ पे किसको पहले यूज करेंगे, वो सभी बिल्कुल वन बाय वन करके डिटेल्स में जानेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।